हेलो दोस्तों, ये वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर दोस्त आप सच में पास होना चाहते हो अच्छे मार्क्स से तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल नोटिफिकेशन पर दबा के ऑल पे सेलेक्ट कर देना। इससे हमारी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो है जो आपको अच्छे मार्क्स दिलाएगी वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी।
तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ अध्याय वन से वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र में से वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। जैसे कि दोस्तों पिछले वीडियो में बताया था वैद्युत फ्लक्स क्या होता है। तो दोस्तों हमने चैप्टर वन स्टार्ट किया है फिजिक्स का, तो वह सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे। दोस्तों दो से तीन दिनों के अंदर मैं चैप्टर वन कंप्लीट करा दूंगा। और दोस्तों काफ़ी दिनों तक मैं अभी बिजी था, ठीक है, तो मैंने अभी आपको बोला था ना कि एक अप्रैल से मैं प्रॉपर वीडियो डालूंगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने अभी कल ही पोस्ट किया था कि अगर आपको न्यू बैच ज्वाइन करना है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कीजिए, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेक कर लीजिएगा। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे लिखा गया वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए वैद्युत द्विध्रुव वह निकाय है जिसमें दो बराबर परंतु विपरीत प्रकार के बिंदु आवेश एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, वैद्युत द्विध्रुव वह निकाय है जिसमें दो बराबर परंतु, यानी कि दो बराबर है परंतु विपरीत प्रकार के बिंदु आवेश। जैसे कि मान लीजिए ये गोला सा एक पिंड है और ये भी, तो ये मान लीजिए दो किलो का है, ये भी दो किलो का है, ठीक है। अब इस पर मान लीजिए माइनस क्यू आवेश है, इस पर प्लस क्यू आवेश है। तो ये देखिए ये दो किलो है, ये दो किलो है, यानी कि ये क्या है, दोनों बराबर है, परंतु यहाँ पे माइनस क्यू आवेश है, यहाँ पे क्या है, प्लस क्यू आवेश है। तो ये देखिए माइनस इधर की ओर दर्शा रहा है और प्लस किधर की ओर दर्शा रहा है, इधर की ओर दर्शा रहा है, ठीक है। तो यानी कि इन दोनों के विपरीत हो गया, ठीक है, यानी कि दोनों के विपरीत प्रकाश की एक बिंदु आवेश है। और इसमें क्या एक दूसरे के अल्प दूरी, मान लीजिए कि एक यहाँ पे और एक यहाँ पे मैंने बताया था, तो इन दो इन दोनों के बीच की जो अल्प दूरी है वो क्या है हम लोग की, मान लीजिए आर है, ठीक है। तो आर को दूरी से हम लोग डिनोट करते हैं, ठीक है। तो दूरी पर स्थित है, यानी आर दूरी पे क्या है, दोनों पिंड क्या है, स्थित हैं। तो बस यही वैद्युत द्विध्रुव है। अब आइए देख लेते हैं वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है। किसी एक आवेश तथा दोनों आवेशों के बीच की अल्प दूरी के गुणनफल की वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पी कहलाते हैं। इसका मात्रक न्यूटन मीटर होता है। अर्थात जैसे कि मान लीजिए किसी एक आवेश तथा दोनों आवेश, ठीक है, किसी एक आवेश तथा दोनों आवेश, मान लीजिए एक आवेश हो गया, ये दूसरा आवेश हो गया, ठीक है, दोनों आवेशों के बीच की अल्प दूरी, इन दोनों के बीच की अल्प दूरी क्या हो गया, आर हो गया, ठीक है। इन दोनों के बीच की दूरी आर, ठीक है, या फिर यल, लंबाई को यल से भी डिनोट करते हैं, आर से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई हम लोग को फेर नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे इन दोनों के बीच की दूरी के गुणनफल, ठीक है, इन दोनों के बीच की जो दूरी है ना उसके गुणनफल वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पी कहलाता है। मतलब इन दोनों के बीच की दूरी के जो गुणनफल है ना उसे हम लोग पी कहते हैं। पी को क्या कहते हैं? वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं और इसका मात्रक न्यूटन मतलब कूलाम मीटर होता है। अब दोस्तों यहाँ दोस्तों इसमें देखिए ज़्यादातर आपको ना क्या चीज़ देखने को मिल जाएगा, इस सूत्र पे सवाल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। P बराबर टू क्यू एल पर सवाल मिल जाएगा, ठीक है। और दूसरा चीज़ आपको ना इसका मात्रक जो होता है, ठीक है, ये मात्रक आप हमेशा याद रखिएगा, मात्रक हंड्रेड परसेंट बहुविकल्पी में पूछ देता है। तो दोस्तों ये एक से दो नंबर का प्रश्न था, आपको जानकारी हो गई और ये इम्पोर्टेंट है। और दोस्तों इम्पोर्टेंट नोट्स तैयार हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने टाइप करके लिखा है, जैसे यहाँ पे वैसे ही आपको टाइप करके एकदम बेहतरीन नोट्स मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और आगे भी इम्पोर्टेंट वीडियो मैं लाता रहूँगा।